कल Electrical Machines की स्टार्टिंग कर दी थी, तो कल स्टेटर के बारे में आप लोगों ने जितनी चीजें पढ़ी थी उसमें सबसे पहली चीज क्या थी कि स्टेटर के अंदर क्या लगा हुआ है? फील्ड। फील्ड की नेचर क्या होती है? रिवॉल्विंग। रिवॉल्विंग मैग्नेटिक फील्ड कैसे प्रोड्यूस होती है? थ्री फेज वाइंडिंग में थ्री फेज सप्लाई देने पर फील्ड्स, ठीक है। उसकी पोजीशन जो होती है वो घूमती हुई वो आपने, आप लोगों ने देखी थी। और उसकी स्पीड क्या होती है? Formula N S equal to one twenty F upon P, ठीक। तो अभी तक आप लोगों को इतना पता है N S equal to one twenty F upon P, that is the synchronous speed, ठीक है। एन आर रोटर स्पीड जो भी है उसका कोई एज सच कोई फॉर्मूला एट दिस स्टेज, इस स्टेज पर कोई फॉर्मूला उसका नहीं है, लेकिन यू नो कि उसको that is represented by N R. N R is equal to, well you know soon क्या होता है। Then slip speed, this is the synchronous speed, this is the rotor speed. फिर आती है slip speed, and that is is equal to, that slip speed is equal to N S minus N R. इसके बाद में आती है slip, per unit slip, per unit slip S is equal to N S minus N R upon N S. Slip के, स्लिप के यूनिट्स क्या होंगे? कोई यूनिट नहीं होगा। एक जना यूँ बोल रहा है, क्यों नहीं होगा? बिकॉज इट्स अ रेशियो, वो दो आरपीएम का रेशियो है। एन एस माइनस एन आर की वैल्यू भी आरपीएम में होगी, इसकी वैल्यू भी आरपीएम में होगी। It's basically a ratio, it's just, just a ratio, ठीक है। और percentage slip, per unit slip ये हो गई, और परसेंटेज स्लिप की वैल्यू है that is equal to N S minus N R upon N S into hundred percent. इतना फॉर्मूला आप लोगों ने अभी तक देख लिए हैं, ठीक है। ये फॉर्मूले सारे आप लोगों ने देख रखे हैं। ये होगा गिवन दे रखा होगा। एक टेबल फिलअप करिए, फॉर्मूले सारे सारे यहाँ पे लिखे हुए हैं, टेबल फिलअप करिए।
Number of poles, N S, N R, slip, percentage slip. Number of poles 2, बची हुई तीनों चीजें फिलअप करिए। That's all. ये वाला टेबल फिलअप करिए। अगर नंबर ऑफ पोल्स 2 है तो एनएस की वैल्यू कितनी होगी? 3000। 3000 सब लोगों को निकालना आता है। मान लीजिए आप लोगों से इस टाइम एनएस की वैल्यू 3000 नहीं निकाली जा रही है, इसका मतलब इस स्टेज पर आप लोगों को वो वाला पॉइंट क्लियर कर लेना चाहिए। कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जिसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है इसमें? नहीं आ रहा। देखो बड़ा आसान काम है। N S equal to one twenty upon P, ठीक। पी की वैल्यू यहाँ पे दे रखी है 2। पी क्या होता है? नंबर ऑफ पोल्स, ठीक है। तो पी की वैल्यू आपको दे रखी है 2, एन एस की वैल्यू आपको निकालनी है। अब इसमें प्रॉब्लम खाली ये आ सकती है कि आपको एफ की वैल्यू इसमें नहीं दे रखी है। एफ की टिपिकल वैल्यू जो हर जगह यूज होती है that is always 50 hertz, 50 cycles per second. तो एफ की वैल्यू सीधे सीधे 50 रखिए, पी की वैल्यू 2 रखिए, एन एस की वैल्यू 3000 आ जाएगी। क्लियर? स्लिप और परसेंटेज स्लिप कितना है? परसेंटेज स्लिप निकालना बड़ा आसान काम है। स्लिप की जो भी वैल्यू उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, परसेंटेज स्लिप की वैल्यू मिल जाएगी। कितना स्लिप कितना आया? स्लिप की वैल्यू कितनी आई पहले वाले में? 0.02, 0.02, बहुत बढ़िया बात है। स्लिप की वैल्यू 0.02, परसेंटेज स्लिप की वैल्यू 2%। सो दिस इज 3000, ये हो गया। दूसरे में एनएस की वैल्यू 1000 है, पी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 6, दैट्स करेक्ट। क्या कोई भी ऐसा जना है जिसको ये 6 निकालना नहीं आया?
इसका उल्टा कर दिया, एनएस की वैल्यू 1000 दे रखी है, पी की वैल्यू आपको निकालनी है, एफ की वैल्यू 50 होती है। इस सीधे फॉर्मूले में बची हुई वैल्यू रख दीजिए, आपको पी की वैल्यू मिल जाएगी, that is 6। अगर ये 6 है और परसेंटेज स्लिप की वैल्यू 4 है तो पर यूनिट स्लिप की वैल्यू कितनी होगी? 0.04, ठीक। परसेंटेज स्लिप से पर यूनिट स्लिप ये वैल्यू सब लोग निकाल सकते हैं। सिंपली इसको 100 से डिवाइड कर दीजिए, divide the percentage slip with 100 और आपको पर यूनिट स्लिप मिल जाएगी। पर यूनिट स्लिप अगर आपको मिल गई है तो इससे एनआर की वैल्यू सब लोग निकाल सकते हैं। स्लिप की वैल्यू ये दे रखी है, S equal to N S minus N R upon N S. N S की वैल्यू आपको पता है, एस की वैल्यू पता है, एनआर की वैल्यू निकाल लीजिए। बताओ कितनी आई, कितनी? 900 एंड कितनी? 60, 960, 960 भाई सब लोग चेक करिए कि 960 इसकी वैल्यू है कि नहीं है। ऑब्वियसली है। 40 upon thousand will be 0.04। Thousand minus nine sixty is 40, 40 upon thousand will be 0.04। तो बिल्कुल सही, सही वैल्यू। अब एनआर की वैल्यू 710 दे रखी है। एनआर की वैल्यू अगर 710 है तो क्या कोई मेरे को बता सकता है कि एनएस की वैल्यू या पी की वैल्यू कितनी होगी? पी की वैल्यू 8, बिल्कुल सही, सही बोला है। लेकिन इतना आप लोगों को पता है कि एनआर की वैल्यू हमेशा एनएस से कम रहेगी, तो 1000 आरपीएम अगर एनएस चल रही है तो क्या इसकी स्पीड, इसकी रोटर की स्पीड 960 से कम होती होती 710 नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती। ये जो 3000 आरपीएम अगर एनएस चल रही है तो इस, इसके रोटर की स्पीड भी 2940 से कम होती होती 710 तक इसकी भी हो सकती है। हाँ, स्लिप की वैल्यू बहुत ज्यादा हो जाएगी, उतनी स्लिप पर नॉर्मली Induction Motor ऑपरेट नहीं करती है। नॉर्मल केस में स्लिप की वैल्यू इस रेंज की ही रहती है। ये पॉइंट बहुत सही बोला है। अगर मैंने ये वाला या ये वाली वैल्यू अगर ले ली है 3000 या 1000 लिख दिया तो इन that case slip की वैल्यू इतनी ज्यादा हो जाएगी कि that becomes impractical. देखो Induction Motor की एक सिंपल प्रॉपर्टी क्या होती है, it has got self relieving properties. Self relieving का मतलब यह है कि अगर आप Induction Motor के ऊपर लोड बढ़ा देंगे, and this is a very important property, अगर आप Induction Motor के ऊपर लोड बढ़ा देते हैं, और लोड बढ़ा देते किस, किस तरह का होगा, इलेक्ट्रिकल के mechanical? Mechanical load, obviously motor है, मोटर के ऊपर मैकेनिकल लोड ही हो सकता है। मैकेनिकल लोड किस तरह का होता है, कोई बता सकता है मेरे को? मैकेनिकल लोड का कोई, कोई भी एग्जांपल?
कौन सी? Lathe machine, conveyor belts, escalators, lifts, कोई से भी, सब मैकेनिकल लोड्स हैं, ठीक है। मोटर के साथ में आपने पुली लगा रखी है, पुली के साथ में बेल्ट लगाई हुई है और बेल्ट से आप लोड को खींच रहे हैं, कहीं भी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जा रहे हैं, चाहे नीचे से ऊपर ले जा रहे हैं, होइस्ट कर रहे हैं, या एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जा रहे हैं। कन्वेयर बेल्ट चल रही है, कन्वेयर बेल्ट के ऊपर आप लोड, अ, रखते जा रहे हैं, वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जा रहा है। किसी भी तरह की चीजें हो सकती हैं मैकेनिकल लोड। आटा चक्की, आटा चक्की सब लोगों ने देख रखी होगी, दयालबाग वालों ने तो खासतौर से मंडागर में काम करने वाले जितने उन्होंने तो खूब देखी होगी आटा चक्की। तो वो भी वही चीज़ है, मोटर के साथ में आपने बेल्ट लगा रखी है, बेल्ट के साथ में आपने चक्की जोड़ रखी है, बेल्ट घूम रही है तो चक्की भी घूम रही है, ये सारा मैकेनिकल लोड है। तो Induction Motor की प्रॉपर्टी ये होती है कि अगर आप उसके ऊपर लोड बढ़ा देंगे तो उसकी स्पीड कम हो जाएगी, लोड और बढ़ा दीजिए स्पीड और कम हो जाएगी। लोड बढ़ाते जाइए, बढ़ाते बढ़ाते अगर आप एक लिमिट से ज्यादा लोड कर देंगे तो रोटर की स्पीड कम होते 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 बंद हो जाएगा, वो चल ही नहीं पा रहा है। That condition is known as blocked rotor condition. Rotor is block, block कर गया, अब चल ही नहीं पा रहा है, ठीक। तो वो कंडीशन बड़ी खतरनाक होती है और ऐसी कंडीशन को हर हालत में अवॉइड करना चाहिए। Which brings us to another question, क्या ये वाली चीज लोगों ने, आप लोगों ने ये वाली चीज सुन रखी है कि मान लीजिए अगर वोल्टेज की वैल्यू बहुत कम हो जाती है, सप्लाई वोल्टेज जो घरों के अंदर आ रहा है, तो पंखे के जलने का खतरा होता है। ये वाली चीज सुनी हुई है? अगर वोल्टेज बहुत कम आ रहा है तो पंखा जल जाएगा, पंखे की वाइंडिंग जल जाएगी। ऐसा क्यों होगा? कोई इसका कोई रीजन किसी के दिमाग में आता है? हाँ, बिल्कुल सही बात है। जवाब यह है जो इसने अपनी जवाब दिया कि वोल्टेज, पंखे का जो वोल्टेज है वो कांस्टेंट है, या वोल्टेज के बजाय पहले यह कहा जाए कि पंखे की जो इंपीडेंस है वो इंपीडेंस कांस्टेंट है। V is equal to I Z अगर आप देखते हैं, अभी प्रॉब्लम समझ में आएगी इसके अंदर। V is equal to I Z अगर आप देखते हैं तो Z constant है, करंट किस वजह से बढ़ रहा है that's a different thing. Z अगर कांस्टेंट है तो I की वैल्यू क्या हो गई? V by Z। अगर V की वैल्यू कम होती है तो I की वैल्यू तो कम हो जानी चाहिए, तो I की वैल्यू बढ़ेगी क्यों? Any idea? Wattage constant है, I agree, wattage उसकी जो तुमने एक्सप्लेनेशन दिया है कि पंखे का वोल्टेज कांस्टेंट है, अगर और ऐसे में V की वैल्यू अगर कम हो जाएगी तो करंट की वैल्यू बढ़ जाएगी। पंखे का जो अपना लोड होगा उसकी वजह से, उसकी वजह से ज्यादा करंट लेगा।
ये ऑलमोस्ट सही जगह पर आप पहुँच चुके हैं, लेकिन पंखे का लोड तो पहले भी था। जब आप 220 वोल्ट के अंदर सप्लाई दे रहे थे तब भी पंखे का लोड उसके ऊपर था, और जब 220 वोल्ट की जगह 120 वोल्ट आ रहा तब भी पंखे का लोड है। तुम ऑलमोस्ट सही जगह पर पहुँच चुके हो। ये दोनों आंसर अगर कंबाइन कर दिए जाएँ तो जवाब ऑलरेडी आ चुका है। दो जवाब जो अभी मिले हैं, पहला ये है कि एक जवाब ये है कि पंखे का वोल्टेज कांस्टेंट है। ध्यान दीजिए, पंखे का वोल्टेज कांस्टेंट है। वोल्टेज का मतलब क्या होता है? पावर। जितनी पावर उसे प्रोवाइड करनी है that is constant, उससे कम ज्यादा नहीं हो सकती। और ऐसे में अगर वोल्टेज की वैल्यू कम हो जाएगी तो करंट की वैल्यू बढ़ जाएगी। इसमें यह क्लियर नहीं है कि वोल्टेज की वैल्यू कम हो जाएगी तो करंट की वैल्यू क्यों बढ़ जाएगी, लेकिन यहाँ तक ये दोनों स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा ये कि पंखे के लोड की वजह से करंट बढ़ जाती है, ये वाली बात भी बिल्कुल सही है। लेकिन अगेन इसमें प्रॉब्लम ये है कि पंखे का लोड तो पहले भी था, जब 220 वोल्ट की सप्लाई आपने पंखे में दे रखी है तब भी पंखे का लोड उतना ही है, और जब आपने 120 वोल्ट की सप्लाई दे रखी है तब भी पंखे का वोल्ट उतना ही है। जरा सा कौन सा पॉइंट रह रहा है? हाँ, ये बात बिल्कुल सही है, यही वाली, वाली चीज उसने बोली है कि आई बराबर पी बाई वी. ये वाली बात सही है कि P is equal to V I, तो इसमें आई बराबर पी बाई वी हो जाता है, तो वी की वैल्यू कम हो जाएगी तो आई की वैल्यू बढ़ जाएगी। इसमें जरा सा चीज जरा सी डिफरेंट है। ये एक्सप्लेनेशन सही है, मैथमेटिकली बिल्कुल ठीक है, लेकिन फिजिकली क्या हो रहा है, फिजिकली किस वजह से करंट बढ़ रही है, उसकी वजह देखिए। आप लोगों के अंदर अगर इस टाइम आप सब लोग बिल्कुल नॉर्मल बैठे हुए हैं, कोई आपको परेशानी नहीं, कोई बीमारी नहीं है, इस टाइम आप लोगों की लोड कैरिंग कैपेसिटी इतनी है कि आप आराम से मान लीजिए बोरी आराम से उठा लेंगे, आराम से नासी थोड़ी मुश्किल से गेहूँ की बोरी उठा लेंगे, लेकिन एक 70 या 80 किलो की जो धान की बोरी है वो हर जना उठा लेता है। ठीक है, हम ये मान के चलते हैं कि आपसे इस टाइम अभी जो धान लगाई जा रही है वो धान जब कटेगी अक्टूबर में तब भी आप सब लोग यहीं होंगे, बोरियाँ सब उठा के देखना। तो उसमें जिस अगर आप नॉर्मल है तो वो बोरी अपना अपने सिर पे लेकर करके लड़के दौड़ लगाते हैं, 80 किलो की बोरी अपने सिर पर रखी है, दौड़ रहे हैं, दौड़ते जा रहे हैं, गोदाम में जाकर लोड कर रहे हैं। लेकिन अगर किसी को बुखार हो गया है, मान लीजिए किसी को बुखार हो गया, अब क्या होगा? बुखार अगर है और ऐसे में अगर आप उसके ऊपर 100 किलो की बोरी अगर लाते हैं या 80 किलो की बोरी भी लाते हैं तो वो उसके लिए ओवरलोड हो जाएगा। गेटिंग the point? वही लोड अगर वो नॉर्मल था, अगर वो फिट था, उसके कोई बीमारी नहीं थी, तो वही लोड उसके लिए नॉर्मल लोड था, लेकिन उतना ही लोड उसके लिए ओवरलोड हो जाएगा अगर उसकी बीमारी हो जाती है। तो आपने बेसिकली वोल्टेज 220 वोल्ट अगर कम कर देते हैं, 220 से कम करके 120 वोल्ट अगर हो गया, हम क्या कम करते हैं अपना आप अगर कम हो जाता है तो, तो वही पंखे का अपना ही वेट उस पंखे के लिए ओवरलोड बन जाता है। सी दोनों के आंसर सही हैं, तीनों, इनफैक्ट तीनों जो आंसर मिले तीनों आंसर बिल्कुल सही थे, लेकिन बस खाली इतनी जरा सी कमी रह गई थी कि पंखे का जो नॉर्मल वेट है that becomes an overload for the fan अगर वोल्टेज की वैल्यू बहुत कम कर दी गई। ये बिल्कुल वैसी बात है कि मान लीजिए आप 4 दिन खाना खाना छोड़ दीजिए, 4 दिन तक नहीं खाते, उसके बाद में आपसे क्लास में आकर के इतने फिट होकर के आप नहीं बैठ सकते, साइकिल नहीं चला पाएंगे, प्रॉब्लम पड़ जाएगी आप लोगों को। ये चीज है, समझ गए रीजन, समझ गए? ये रीजन है कि अगर वोल्टेज कम हो जाता है तो उसकी वजह से मोटर के जल जाने का खतरा होता है, तो वो बिकम्स ओवरलोड। तो ओवरलोड का मतलब क्या हो गया? That is the reason why P is constant and while I should reduce, it doesn't reduce because P is constant और P अपॉन V बराबर I होता है। सो I बराबर P अपॉन V हो गया। कॉस फाई को फिलहाल यूनिटी मान लेते हैं, दैट्स वन सेम थिंग। तो V ऐसे में अगर कम हो जाएगा तो करंट इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि वोल्टेज कम हो जाने की वजह से पंखे का जो नॉर्मल लोड है that becomes an overload, तो इसलिए करंट की वैल्यू बढ़ जाती है, इस वजह से पंखा जल जाता है, ठीक है। और हाई वैल्यू ऑफ करंट अगर वाइंडिंग के अंदर फ्लो करती रहे तो उसकी वजह से पंखा जल जाएगा, ठीक। खैर, तो अभी Induction Motor की मैं आपको एक प्रॉपर्टी ये बता रहा था कि उसके ऊपर अगर आप लोड बढ़ा देते हैं तो उसकी स्पीड की वैल्यू कम हो जाती है, स्पीड कम हो जाएगी। लोड और बढ़ा देंगे तो कम होते होते एक ऐसी लिमिट आ जाएगी कि जहां पर Induction Motor की जो रोटर की स्पीड है that becomes zero. That condition is known as blocked rotor condition. और अगर आपने उस पर लोड बिल्कुल भी नहीं डाला हुआ that, that is known as no load condition. तो नो लोड और ब्लॉक्ड रोटर, ये दो कंडीशंस हैं, ये दोनों एक्सट्रीम कंडीशंस हैं। एक कंडीशन है नो लोड और एक है ब्लॉक्ड रोटर, दो कंडीशंस हैं। ये दोनों एक्सट्रीम कंडीशन। नो लोड का मतलब उसमें मिनिमम पॉसिबल लोड है, ब्लॉक्ड रोटर का मतलब उसमें मैक्सिमम पॉसिबल लोड है, ठीक। तो इसीलिए अब हम will come back to the original topic कि 710 अगर एनआर की वैल्यू 710 चल रही है तो अगर मान लीजिए नंबर ऑफ पोल्स 2 होते और तब रोटर स्पीड की वैल्यू अगर 710 आ रही होती, then slip would have been very much, बहुत ज्यादा स्लिप होती। स्लिप ज्यादा होने का मतलब बेसिकली क्या है कि वो उसके ऊपर लोड बहुत ज्यादा पड़ा हुआ है, जितना लोड बढ़ा देंगे उतनी उसकी स्पीड कम हो जाती है, ठीक। अभी मैं डायग्राम बना के आपको, आपको एक और चीज बता देता हूं कि ये वेरी कैसे करता है। इसीलिए आप बेसिकली क्या करेंगे, आपको कुछ वैल्यूज पता है। 8 के लिए कितनी होती है 750 और 4 के लिए होती है 1500। तो रोटर स्पीड जो भी आपको दे रखी है उससे इमीडिएटली ऊपर वाली जो भी होनी है वो आपकी सिंक्रोनस स्पीड होगी। मतलब कहने का मतलब क्या है कि अगर रोटर स्पीड की वैल्यू मान लीजिए 1400 आरपीएम है तो 1400 से बड़ा तो 3000 भी है और 1500 भी है, तो इन दोनों में जो भी छोटा है वो उसकी सिंक्रोनस स्पीड मानी जाएगी, वही मानी जाएगी नहीं, वही उसकी सिंक्रोनस स्पीड होगी, उतने ही नंबर ऑफ पोल्स उसके अंदर होंगे। 3000 आरपीएम वाली जो मोटर है that will not be running at 1400, that is too less, बहुत कम हो जाता है, ठीक।
अब देखिए, ये देखिए कि स्लिप की जो वैल्यू है, स्लिप और rotor speed, by the way slip की मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू कितनी है? स्लिप की मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू और मिनिमम पॉसिबल वैल्यू कितनी हो सकती है ये बताओ। मतलब थ्योरेटिकली, थ्योरेटिकली, प्रैक्टिकली जो भी वैल्यू हो वो अलग बात है, थ्योरेटिकली जो स्लिप का जो फॉर्मूला है उसके अकॉर्डिंगली अगर आप देखें स्लिप का फॉर्मूला है तो उसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है बताओ जल्दी से। Maximum value 1, minimum value, minimum value point one और point zero zero five, point zero one हो सकता है, जीरो जीरो वन से कम भी हो सकती है, पॉइंट जीरो जीरो फाइव भी हो सकती है, पॉइंट जीरो जीरो वन भी हो सकता है, पॉइंट जीरो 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 वन भी हो सकता है, वन और जीरो जीरो। मतलब प्रैक्टिकली जो वैल्यू है that is a different thing. Theoretically अगर आप देखते हैं तो स्लिप की maximum value S max is equal to 1, और ये 1 कब होगा? जब एनआर की वैल्यू कितनी होगी? 0। एस मैक्स की वैल्यू 1 तब होगी when NR is equal to 0। Rotor speed की वैल्यू 0 है। अभी खाली मैं आपको फॉर्मूला बता रहा हूं, फिर इसका एक्सप्लेनेशन बताऊंगा कि ये चीज क्या होती है। और S minimum, minimum value of slip, this is equal to 0 when NR is equal to, when NR is equal to NS. तो बेसिकली क्या है, स्लिप एनआर की वैल्यू इधर बढ़ रही है, स्लिप की वैल्यू इधर बढ़ रही है। जहां एनआर की वैल्यू यहां पे 0 है वहां स्लिप की वैल्यू है 1। जहां एनआर की वैल्यू एनएस है वहां पर स्लिप की वैल्यू हो गई 0। और ये है टॉर्क, टॉर्क कितनी कितनी आने वाली है, ठीक है। अभी मैं इसका एक्सप्लेनेशन आपको बताता हूं, पहले ये ग्राफ देख लीजिए। टॉर्क का जो कर्व है that is something like this, ये टॉर्क का कर्व है। और नॉर्मल ऑपरेटिंग रीजन जो होता है that is this, ये नॉर्मल ऑपरेटिंग रीजन है, नॉर्मल ऑपरेटिंग रीजन।
तो ये टॉर्क है, as you can see torque कैसे वेरी कर रही है। जब एनआर की वैल्यू जीरो है, बाय the way पहले ये क्लियर कर लेते हैं कि एनआर की वैल्यू जीरो का मतलब क्या है। आपने मान लीजिए Induction Motor के अंदर सप्लाई नहीं दी हुई है, तब एनआर की वैल्यू कितनी होगी? अरे ये तो बड़ा आसान सा सवाल है, जीरो होगी और क्या। बिल्कुल, आपने मोटर के अंदर सप्लाई दी ही नहीं है तो उसकी रोटर स्पीड is zero obviously. लेकिन वो कंडीशन हमारे किसी काम के नहीं है, because that is motor switched off. हमारे काम की वो कंडीशन है कि जिस टाइम आपने जस्ट सप्लाई ऑन करी है, बिल्कुल जैसे ही आपने स्विच ऑन किया, इनर्शिया की वजह से जो भी रोटर की स्पीड अभी तक थी, और वो रोटर की स्पीड अभी तक कितनी थी स्विच ऑन करने से पहले? जीरो थी। स्विच ऑन करने के बाद भी इनर्शिया की वजह से वो तब भी जीरो रहेगी, फिर वो धीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ती जाएगी। जैसे ही आप स्विच ऑन करते हैं, जिस इंस्टेंट पर आपने स्विच ऑन करा, पूरी थ्री फेज सप्लाई स्टेटर के अंदर पहुँच गई, रिवॉल्विंग मैग्नेटिक फील्ड ने घूमना शुरू कर दिया। उस पर्टिकुलर पॉइंट पे जिस सेकंड आपने ऑन किया है उस पॉइंट पर भी रोटर की स्पीड जीरो ही है, फिर वो एक फ्रैक्शन ऑफ अ सेकंड के बाद में धीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ती जाती है। This condition when N R is equal to zero and S max equal to one, उस टाइम स्लिप की वैल्यू ऑब्वियसली वन होगी क्योंकि N R is equal to zero. This condition is known as standstill condition. Stand still, still, still का मतलब रुका हुआ, स्टैंड रुका हुआ, वहीं अपनी जगह पर रुकी हुई है मोटर। तो स्टैंड स्टिल कंडीशन, ये ध्यान दीजिएगा, ये N R equal to zero के लिए तो है, लेकिन ये तब के लिए नहीं है कि अगर आपने मोटर के अंदर सप्लाई ही नहीं दे रखी है, वो तो बेकार की कंडीशन हो गई, वो हमारे किसी काम की नहीं है। हमारा पूरा मोटर का स्टडी तभी है अगर आपने मोटर के अंदर सप्लाई दे रखी है। मोटरसाइकिल अगर आपके पास में है, कौन सी मोटरसाइकिल है, बढ़िया वाली कोई, कौन सी, तो आपके पास में हार्ले डेविडसन है। हार्ले डेविडसन की बीएचपी नॉर्मली जो हमारे यहाँ पहले हीरो होंडा वगैरह या यामाहा की या सुजुकी की जो छोटी मोटरसाइकिल जो आती थी हंड्रेड सीसी की, उनके अंदर eight B H P, nine B H P, ten B H P, eleven B H P, eleven B H P Yamaha R X hundred का मैक्सिमम था, मतलब ये मैं आइडिया दे रहा हूँ। तो ये जो हार्ले डेविडसन जो इस टाइम लॉन्च हुई है, इनकी बी एच पी किस रेंज की है, कोई any idea? B H P ninety B H P, that's correct, ninety B H P की रेंज की है, हंड्रेड एंड ट्वेंटी बी एच पी की भी बाइक्स हैं। एंड they are, कितने सीसी की होती हैं बाइक्स? बारह सौ, तेरह सौ, पंद्रह सौ, इस रेंज की होती है। Fifteen hundred CC and one twenty B H P, that is more than a car. जितनी कार होती हैं कारों से भी ज्यादा उसका बीएचपी चल के आ रहा है। मारुति वगैरह इन सब का BHP is close to 30, 35, Maruti 800 का 35 बीएचपी 40 बीएचपी के आसपास होता है। You are getting a bike, एक बाइक आपके पास में रखी हुई है, उस बाइक की पावर 120 बीएचपी है, 1500 सीसी है, इतनी बड़ी 40 लीटर का उसके अंदर टैंक है पेट्रोल का, जिसके अंदर पेट्रोल नहीं है। अब ये बताओ कि वो 120 बीएचपी किस काम की है? ठीक, वही चीज हमारी Induction Motor के लिए। स्टैंडस्टिल कंडीशन कौन सी है? जब आपने उसके अंदर सप्लाई दी है, जैसे ही आपने उसके अंदर सप्लाई दे रखी है तब उसके अंदर कौन कौन सी वैल्यूज निकल के आ रही हैं, उसी टाइम उसकी स्लिप की वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू 1 है और एनआर की वैल्यू 0 है। अगर आपने उसके अंदर सप्लाई दे ही नहीं है, नहीं दे रखी है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप उसके अंदर क्या कैलकुलेशन निकालना चाह रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक, और S minimum, minimum slip is equal to 0 when NR is equal to NS, जिसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस, डिस्कस कर चुके हैं कि क्या एनआर की वैल्यू एनएस के बराबर हो सकती है, नहीं हो सकती। उसके रीजन क्या दिए थे हमने, क्यों नहीं हो सकती? दो रीजन थे, कोई भी हाथ खड़ा करके मेरे को बता दे। हाँ, ईएमएफ इंड्यूस होना बंद हो जाएगा, उसके अंदर सबसे पहला रीजन ये है, ईएमएफ इंड्यूस होना क्यों बंद हो जाएगा? रिलेटिव मोशन दोनों के बीच में खत्म हो जाएगा। फील्ड में और कंडक्टर में, रोटर के अंदर जो कंडक्टर लगा रखा है उन दोनों के बीच में रिलेटिव मोशन होना बंद हो जाएगा, तो उसकी वजह से ईएमएफ इंड्यूस होना बंद हो जाएगा। That is the first reason. Second reason, mechanical friction, friction just friction loss just ठीक। अब ये टॉर्क का कर्व है, टॉर्क का जो कर्व है इसमें यह ध्यान दो कि स्लिप की वैल्यू जब 1 है तो उस टाइम आपको बहुत कम टॉर्क मिल रही है, बहुत कम टॉर्क है, स्टार्टिंग टॉर्क की वैल्यू बहुत कम है, तभी Induction Motor बड़े धीरे धीरे स्टार्ट होती है, बड़े धीरे धीरे बढ़नी शुरू होती है। यही मान लो एक और मोटर है जो आप आगे जाके पढ़ने वाले हैं, उसके लिए ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट यहां पर है, कर्व इस तरह का है, उसकी स्टार्टिंग टॉर्क कितनी है, उस मोटर में अगर आप सप्लाई देंगे तो क्या होगा? स्टार्टिंग टॉर्क अगर जीरो है और ऐसी मोटर में अगर आप सप्लाई देंगे तो क्या होगा? पावर लॉस ज्यादा हो जाएंगे, स्पीड कितनी मिलेगी आपको? हैं? बहुत कम, बहुत कम की जीरो, जीरो। स्टार्टिंग टॉर्क अगर जीरो है, टॉर्क उसके अंदर है ही नहीं, उसको स्टार्ट करने के लिए उसके अंदर पावर है ही नहीं, टॉर्क ही नहीं है उसको घुमाने वाला है, इसका मतलब स्पीड की वैल्यू जीरो रहेगी। लेकिन अगर आप उसको किसी तरीके से थोड़ा सा हाथ से या किसी और मोटर से थोड़ा सा हाई स्पीड दे दें, जिससे स्पीड की वैल्यू एनआर की वैल्यू जीरो के बजाय थोड़ी सी बढ़कर यहां तक आ जाए, तो आपको इतनी टॉर्क मिलनी शुरू हो जाएगी। इतनी टॉर्क अगर मिल गई तो वो उसकी स्पीड और बढ़ा देगी, तो इसकी टॉर्क और बढ़ जाएगी, टॉर्क और बढ़ती जाएगी, इस तरह बढ़ती जाएगी। ठीक है, खैर वो बात की बात है।
तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पर आपके पास Induction Motor का टॉर्क स्लिप डायग्राम है और टॉर्क स्लिप डायग्राम में आप ये देख रहे हैं कि स्टार्टिंग टॉर्क बहुत कम है। जो ये जो टॉर्क की value, this is known as T max, maximum torque और ब्रेकडाउन टॉर्क, इसका दूसरा नाम होता है T B D, breakdown, breakdown torque, breakdown torque, breakdown torque का मतलब है basically maximum torque, maximum possible torque. तो मैक्सिमम टॉर्क जो है वो आपको इस वैल्यू पर मिल रही है यहां पर, ठीक। You must remember this diagram. ये डायग्राम आगे जाकर के इसके इधर भी डेवलप हो जाएगा, इसके इधर भी डेवलप हो जाएगा और इसके अंदर इतनी चीजें और आ जाएंगी कि आपको तब जाके समझ में आएगा कि एक्चुअली क्या है। फिलहाल आप खाली इतने याद रखिए कि टॉर्क की वैल्यू ये होती है और नॉर्मल केस में जीरो से लेकर के मतलब स्लिप की वैल्यू जीरो पे तो पहुंच नहीं सकती क्योंकि एनआर की वैल्यू एनएस हो जाएगी, तो जीरो से थोड़ी सी ज्यादा रहती है स्लिप की value, and that is typically two percent, four percent, maximum हो गया सिक्स परसेंट। स्लिप की वैल्यू जीरो पॉइंट जीरो सिक्स तक ही रहता है, वही उतना ही ऑपरेटिंग रेंज होता है, उससे ज्यादा स्लिप यानी, यानी कि उससे कम रोटर स्पीड उससे कम नहीं हो सकती। ये ध्यान दीजिएगा कि स्लिप और रोटर स्पीड दोनों दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। स्लिप अगर बढ़ रही है तो रोटर स्पीड कम हो रही है, स्लिप अगर कम हो रही है तो रोटर स्पीड बढ़ रही है, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, तो आपने स्टेटर कंस्ट्रक्शन देख लिया, आपने फॉर्मूले उसके देख लिए कि स्टेटर में और रोटर की स्पीड कितनी होती है और उनके फॉर्मूले क्या-क्या होते हैं, आपको बेसिक कैलकुलेशन करने आ गए। अब थर्ड पार्ट इसका जो है, इंट्रोडक्टरी पार्ट में जो थर्ड पार्ट है, तीन पार्ट का ये है इंट्रोडक्शन, तो उसमें third part is rotor construction. Rotor construction क्या होता है? रोटर बेसिकली दो तरह का हो सकता है। Rotor construction, rotor construction basically दो तरह का होता है। पहला होता है स्क्विरल केज, दूसरा होता है तो जिस मोटर के अंदर स्क्विरल केज रोटर लगा होता है that is known as squirrel cage induction motor. Squirrel, squirrel का मतलब गिलहरी, गिलहरी वाला स्क्विरल है। क्यों है केज? केज का मतलब पिंजरा। क्यों है इसका नाम ऐसा अभी मैं समझा दूंगा। तो स्क्विरल केज Induction Motor और दूसरी जो मोटर होती है that is known as wound rotor induction motor और स्लिप रिंग Induction Motor.
ये जो मैंने एब्रीविएशन लिख रखे हैं, ये स्टैंडर्ड नहीं है, ये खाली बताने के लिए लिखे हुए हैं, लंबा चौड़ा मेरी लिखने की मर्जी नहीं है इसलिए लिख रखे हैं, that's all. Squirrel cage induction motor, दूसरी है वाउंड रोटर Induction Motor और slip ring induction motor. Slip ring, slip ring लगे होते हैं उसके अंदर। दोनों कंस्ट्रक्शन देखिए क्या होते हैं, कैसे वर्क करते हैं। पहले देखिए squirrel cage rotor. DC machine system आपने पढ़ा था, तो डीसी मशीन के केस में आपने जो रोटर कंस्ट्रक्शन देखा था वो ये था कि जो रोटर है उस रोटर के अंदर आपने कई सारे स्लॉट बना दिए, ठीक, ऐसे पूरे में स्लॉट्स हैं और स्लॉट्स के अंदर आपने वाइंडिंग कर रखी है, कंडक्टर्स आपने लगा रखे हैं, कंडक्टर की कॉपर की बार्स लगा रखी है, इसमें इसमें इन सब में बार लगा रखी है, कुछ इधर जोड़ी हुई है, कुछ पीछे जोड़ी हुई है, आगे पीछे हर तरफ जोड़ी हुई है। वही काम इसके अंदर कर रखा है। इसके अंदर भी आपने पूरे रोटर में स्लॉट्स बना रखे हैं और इन स्लॉट्स के अंदर कॉपर की बार्स इसके अंदर आपने फिट करी हुई है। But there is a difference. उसके अंदर कॉपर की बार्स किस तरह की थी? मान लीजिए इस रोटर में आपने यहां पे कट लगाया और उसको पूरा फैल के फैला के रख दीजिए, तो आपको कॉपर की बार कैसे दिखाई देती? एक कॉपर की बार ये रही, ये रही, ये रही, ये सारी कॉपर की बार्स हैं। और ये जुड़ी हुई कैसे थी? ये पीछे जाके इसमें जुड़ा हुआ है, इसमें ये आगे से आके इसमें जुड़ा हुआ है, ये पीछे जाके इसमें जुड़ा हुआ है, ये आगे से आके इसमें जुड़ा हुआ है, इस तरह से सो ऑन एंड सो फोर्थ, इस तरह का कनेक्शन थे उसके, आगे इससे जुड़ा हुआ है, पीछे से जुड़ा हुआ है, और फिर इसमें बीच में से कहीं से ये आगे निकल के जा रहा है, ये इधर निकल के जा रहा है, समथिंग लाइक this. इसमें डिफरेंस है। इसमें कंस्ट्रक्शन किस तरह का है? ये, ये पिंजरा है, इसको अगर इसके दोनों सिरों को आप गोल करके जोड़ दें, ठीक, ये जो आपको फ्लैट ऐसे दिखाई दे रहा है, इसको अगर आप यूं करके गोल करके जोड़ दें तो आपको पिंजरा दिखाई देगा, राइट। बाकायदा पिंजरा जैसा बना होगा, इसमें ऐसे कॉपर की बार लगी होंगी और ऊपर से और नीचे से दोनों तरफ से रिंग लगे हुए हैं, रिंग्स, मतलब इसमें पूरे में आपने कॉपर के कंडक्टर्स इसके अंदर पूरे में लगाए हुए हैं और यहां पर आपने एक रिंग इधर से लगाया हुआ है, इस रिंग से ये सारे सारे शॉर्ट कर रखे हैं, एक रिंग इधर, एक रिंग पीछे, आगे पीछे, दोनों तरफ से आपने रोटर के कॉपर की बार्स सारी सारी शॉर्ट सर्किट कर रखी है आपस में एक दूसरे के साथ, सब जोड़ रखी। इसका मतलब क्या है, आप उसमें कोई कनेक्शन नहीं कर सकते, इलेक्ट्रिकल कनेक्शन उसके अंदर नहीं हो सकता, ना उसमें से कोई सप्लाई आप ले सकते हैं, कुछ भी उसमें जोड़ नहीं सकते, कुछ भी उसमें घटा नहीं सकते।
और बिल्कुल पिंजरे की तरह से है, जैसे आपने नॉर्मल पिंजरे देखे होंगे, मतलब चिड़ियों के पिंजरे तो बहुत छोटे छोटे से होते हैं, जालियां बनी होती हैं उसके अंदर, नहीं तो नॉर्मल पिंजरे जो थोड़े से बड़े दिखाई देते हैं वो बेसिकली क्या होते हैं, कॉपर की बार्स ऐसे कई सारे रखी होती हैं। इसमें अगर रोटर को हटा दिया जाए तो आपको दिखाई क्या देगा, कॉपर की बार ऐसे रखी हुई हैं, ये सारी कॉपर की बार्स हैं और इनको आपने एक रिंग इधर लगाया हुआ है और एक रिंग पीछे लगाया हुआ है, एक रिंग सामने से एक रिंग पीछे लगा के आपने वेल्ड कर दिए हैं कॉपर की बार्स को एंड रिंग्स के साथ में, इधर से भी और इधर से, दोनों तरफ से आपने वेल्ड कर रखी है। This is basically known as squirrel cage rotor. और जिस मोटर के अंदर स्क्विरल केज रोटर आपने लगा रखा है that will be basically known as squirrel cage induction motor. ठीक, इसके अंदर आप अगेन वंस अगेन कोई भी एडिशनल रेजिस्टेंस लगा नहीं सकते, कोई भी रेजिस्टेंस उसमें से घटा नहीं सकते, मतलब उसमें कुछ भी कोई कनेक्शन नहीं निका-, निकाल नहीं सकते या कोई भी एडिशनल कनेक्शन उसके अंदर नहीं लगा सकते। ये दोनों चीजें। दूसरा रोटर देखिए, दूसरा रोटर क्या है? बाय the way जब ये वाली बात हो गई है, स्क्विरल केज रोटर का सबसे बड़ा फायदा ये है कि it is very rugged in construction. Rugged, rugged का मतलब क्या है, आप उस पर कितना भी ओवरलोडिंग कर दीजिए, Induction Motor के ऊपर खूब ओवरलोडिंग कर दीजिए, कितना भी एक्स्ट्रा लोड डाल दीजिए, वो रोटर खराब नहीं होता। ये उस रोटर के अंदर प्रॉपर्टी होती है, क्योंकि कॉपर के बार्स लगा रखी है, इसके अंदर कितना भी करंट चला जाए, स्टेटर वाइंडिंग एक बार जल, जल जाएगी, लेकिन इसके रोटर में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। It is very rugged construction. ठीक, लेकिन इसमें नुकसान क्या है कि आप इसमें कोई भी चीज वेरी नहीं कर सकते, इसकी स्टार्टिंग टॉर्क बहुत कम होती है, स्टार्टिंग टॉर्क बढ़ाने का कोई तरीका नहीं है। ठीक है, तो टू पॉइंट्स वंस अगेन, इसका फायदा क्या है, इट इज वेरी रगेड, कितना भी आप इसमें ओवरलोड कर दीजिए ये खराब नहीं होगी, जलेगी नहीं, खराब नहीं होने वाली। नुकसान क्या है कि इसके स्टार्टिंग टॉर्क की वैल्यू बहुत कम होती है और स्टार्टिंग टॉर्क बढ़ाने का कोई भी तरीका नहीं दिया होता, हमारे पास कोई तरीका नहीं है। दूसरा कंस्ट्रक्शन है वुंड रोटर Induction Motor, उसके अंदर बाकायदा आपने वाइंडिंग कर रखी है, ये स्लॉट्स लगा रखे हैं, इन स्लॉट्स के अंदर पूरी वाइंडिंग हो रही है, मतलब एक तार गया इधर गया, पीछे से जाकर के यहाँ पे कनेक्ट हो गया, आगे से जाकर यहाँ कनेक्ट हुआ, पीछे से यहाँ कनेक्ट हुआ, फिर यहाँ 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 यहाँ, पूरी इसमें वाइंडिंग हो रही है। जैसे नॉर्मल केस में थ्री फेज वाइंडिंग स्टेटर में आपने कर रखी है। अभी बाय the way आपको ये वाली चीज पता नहीं है कि आपने स्टेटर के अंदर थ्री फेज वाइंडिंग कैसे करी हुई है, वो डिटेल चीजें हम ड्राइंग के अंदर पढ़ेंगे, ड्राइंग जिस समय पढ़ेंगे उसके अंदर सब चीजें आएंगी कि थ्री फेज वाइंडिंग किस तरह करी जाती है। बेसिक आइडिया, कुछ बेसिक आइडिया मैं आपको क्लास में बता दूंगा। तो थ्री फेज वाइंडिंग जैसे आपने स्टेटर के अंदर कर रखी है, स्लॉट्स बना रखे हैं, स्लॉट्स के अंदर वाइंडिंग वाला तार जा रहा है जिसके कई सारे टर्न आपने दे रखे हैं, उसी तरीके से आपने रोटर के अंदर भी वाइंडिंग पूरी दे रखी है, थ्री फेज वाइंडिंग पूरी इसके अंदर कर रखी है। थ्री फेज वाइंडिंग के दो पॉसिबल कनेक्शन कौन कौन से हो सकते हैं?
स्टार डेल्टा, ठीक। थ्री फेज वाइंडिंग दो तरह से आप कनेक्ट कर सकते हैं, स्टार में या डेल्टा में। अगर डेल्टा में आपने कनेक्ट कर, कर रखा है तो इसके तीनों वाइंडिंग जो, जो कि आपको दिखाई देगा वो ऐसा होगा। एक वाइंडिंग ये रही, फेज आर की वाइंडिंग ये रही, फेज वाई की वाइंडिंग ये रही और फेज बी की वाइंडिंग ये रही। ये रोटर है, रोटर की वाइंडिंग है। रोटर की जो इक्विवेलेंट सर्किट है दैट इज बेसिकली दिस। या आप इसको स्टार में कनेक्ट कर सकते हैं। स्टार में आपने ये काम कर रखा है, स्टार में ऐसा कर रखा है। अब इसमें फायदा ये है कि star is an open winding, open ended winding, इसके एंड्स ओपन होते हैं। इसके अंदर आप एडिशनल रेजिस्टेंस लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। ये जो रोटर के अंदर आपने थ्री फेज वाइंडिंग करी हुई है, उसको अगर आपने स्टार में कनेक्ट कर रखा है तो इसके अंदर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगा सकते हैं। ये सिंपल सा सेंटेंस समझने में मेरे को तीन चार साल लग गए थे, मतलब तीन चार साल तक समझ में नहीं आया बेसिकली। जब पढ़ा तब जाकर समझ में आया कि फिर लगा ये तो बड़ी इट्स क्वाइट सिंपल थिंग। तो आई एग्री कि इस पॉइंट पर आप लोगों को ये वाली चीज दिमाग में ग्रास्प नहीं हो रही होगी कि रोटर के अंदर थ्री फेज वाइंडिंग का मतलब क्या हुआ, उसके अंदर एडिशनल रेजिस्टेंस लगाने का मतलब क्या हुआ, क्यों लगाएंगे। बहुत तरह तरह के सवाल ऐसे पॉइंट पर आते हैं अगर आप ध्यान दे रहे हैं क्लास में क्या चल रहा है तो। ठीक, तो ये सारे सारे सवाल कल की क्लास में कवर कर दूंगा। ठीक, थैंक यू।